जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी देशवासियों को, सभी भाई बहनों को, सभी लोगों को 26 जनवरी की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। और यह हमारा एक राष्ट्रीय पर्व है, एक महान राष्ट्रीय पर्व है और ये पर्व हमारे जीवन में बहुत आसानी से नहीं आया। इस पर्व को लाने के लिए और ये शुभ दिन देखने के लिए हमारे न जाने कितने देशभक्तों ने अपनी जान तक दे दी, अपने जीवन का बलिदान दे दिया। उसके बाद ही हमारे जीवन में ये महान दिन आया है। और आज भी जो हमारे देश की सीमा पर, बॉर्डर पर हमारे सैनिक भाई पड़े रहते हैं, उनकी जान पर हर वक्त खतरा मंडराता रहता है। लेकिन फिर भी वो गर्व से कहते हैं, हमारा भारत महान, मेरा भारत महान। और वो सीना ताने वहाँ पर खड़े रहते हैं दुश्मन को टक्कर देने के लिए, अपने देश की रक्षा करने के लिए। और सिर्फ देश ही नहीं, जब वो देश की रक्षा करेंगे तभी हम सबकी रक्षा हो पाएगी, सभी का स्वाभिमान जीवित रह पाएगा, सभी की मर्यादा सुरक्षित रह पाएगी। तो इस वजह से आए दिन ऐसा होता है कि हमारे न जाने कितने सैनिक भाई अपनी जान दे देते हैं, अपने जीवन का बलिदान कर देते हैं, ताकि उनका देश हमेशा आज़ाद रहे। उनकी देश की जितनी भी माताएं हैं, बहनें हैं, भाई हैं, सभी की मान मर्यादा और जान की सुरक्षा बनी रहे, सभी एक मर्यादित और सुरक्षित जीवन जिएं। तो ऐसे में हमारा भी अपना फ़र्ज बनता है कि हम अपने देश के लिए बहुत कुछ ना सही, लेकिन कम से कम ईश्वर से ये प्रार्थना तो कर ही सकते हैं कि ईश्वर हमारे देश की हमेशा रक्षा करें। जो हमारे सैनिक भाई हमारे देश की सीमा पर पड़े रहते हैं, देश के बॉर्डर पर पड़े रहते हैं, दुश्मन देशों से अपने देश की रक्षा करने के लिए, उनकी ज़िंदगी के लिए, उनके जीवन के लिए सुरक्षा का आप वरदान मांग सकते हैं भगवान से। उनकी सुरक्षा के लिए ईश्वर से हम प्रार्थना तो कर ही सकते हैं। और हम अपने उन सभी सैनिक भाइयों के लिए ईश्वर से ये प्रार्थना करें कि उनको ईश्वर लंबी उम्र दे, हमेशा उनकी रक्षा करे और उनका साहस हमेशा इसी तरीके से मजबूत बनाए रखे, ताकि वो एक लंबी उम्र जी सकें और हमेशा हमारे देश की रक्षा के लिए तत्पर रहें। और जब हमारे देश की रक्षा होगी तभी हम सभी सुरक्षित होंगे।
तो बस इसी शुभकामना के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ और उम्मीद है कि आप सभी मिल कर के, हमारे सभी देशवासी मिल कर के अपने देश के लिए और हमारे सैनिक भाइयों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करेंगे कि हमेशा हमारे सैनिक भाइयों की ईश्वर रक्षा करे और हर समय उनके अंदर एक नया जोश, नई ताकत और नया साहस जगाता रहे। जय हिंद, जय भारत।